नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सुनील और आप देख रहे हैं अपना लोकप्रिय यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Sunil Jaswal Bibliophile. दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे हिमाचल प्रदेश राज्य चयन आयोग के बारे में दोस्तों कि इसमें क्या अपडेट आया है और हिमाचल प्रदेश में जो रुकी हुई भर्तियां हैं ये कब तक होंगी, इसके बारे में हम लोग यहाँ पे चर्चा करेंगे। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं जो मेन इंपॉर्टेंट खबर यहाँ पे आई है, रोजगार के नए द्वार खोलेगी हिमाचल सरकार। यहाँ पे कहा जा रहा है कि हिमाचल जो सरकार है वो प्राइवेट सेक्टर में और गवर्नमेंट सेक्टर में आप लोगों को वैकेंसी देखने को मिल सकती है। दोस्तों, यहाँ पे डिप्टी सीएम मुकेश अग्निहोत्री ने दोस्तों हिमाचल प्रदेश में जो युवा कांग्रेस का सम्मेलन था दोस्तों, उसमें उन्होंने कहा है कि हिमाचल सरकार जो है वो जल शक्ति विभाग में दस हजार से अधिक भर्तियां की जा रही हैं और परिवहन विभाग में साढ़े तीन सौ से अधिक भर्तियां की जा रही हैं। दोस्तों, ये जो नौकरियां होंगी जो जुलाई में इनको पूरा करने का लक्ष्य जो अब रखा जा रहा है। और साथ ही साथ दोस्तों इन्होंने ये भी कहा है कि हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू ने बाकी डिपार्टमेंट्स में भी सरकारी रोजगार देने के लिए विशेष रूप से काम करने की बात कही है। तो यहाँ पे हिमाचल प्रदेश के सीएम ने निर्देश दे दिए हैं कि आप लोग बाकी डिपार्टमेंट्स में भी अच्छे तरीके से काम करें ताकि सरकारी नौकरियां जो अब युवाओं को मिल सके, क्योंकि हिमाचल प्रदेश में बेरोजगारी जो है वो बढ़ती जा रही है। और दोस्तों, अगर आप लोग देखें तो हिमाचल प्रदेश सरकार ने सबसे पहले ओपीएस पे काम किया है। अब ये रोजगार का जो मुद्दा है दोस्तों ये बनता जा रहा है और काफी लंबे समय से बच्चे इसका इंतजार कर रहे हैं कर रहे हैं दोस्तों। और अगर आप लोग देखें कुछ वैकेंसी ऐसी है जिनको चार या पांच साल हो चुके हैं, कोई भी उनका उनके बारे में कोई भी अपडेट नहीं आ रहा है और बच्चे जो वो काफी लंबे से समय से तैयारी कर रहे हैं, जिसकी वजह से वो निराश भी हो रहे हैं। अब दोस्तों ये तो एक खबर थी कि जिसमें कि ये बताया जा रहा है कि आप लोगों को बहुत जल्द वैकेंसी देखने को मिल सकती है। लेकिन दूसरी तरफ देखते हैं दोस्तों, हिमाचल प्रदेश में हिमाचल प्रदेश में राज्य चयन आयोग की बात करते हैं दोस्तों, जो क्लास थ्री की वैकेंसियां निकालेगी दोस्तों, क्लास थ्री की रिक्रूटमेंट करेगी। और अभी आपको ये भी पता है कि हिमाचल प्रदेश में जो पेपर होंगे वो कंप्यूटर बेस्ड पेपर होंगे, जिसके लिए एजेंसी की जरूरत पड़ेगी। लेकिन दोस्तों अब हुआ क्या है कि हिमाचल प्रदेश में दोस्तों जो टेंडर पास किया गया ताकि पेपर कंडक्ट करवाया जाए, इसके लिए दोस्तों सिर्फ दो ही आवेदन दो ही आवेदन आए थे, जिसकी वजह से अब दोस्तों दो आवेदनों के बेस पे किसी को भी टेंडर जो नहीं दिया जा सकता है। अब फिर से रिटेंडर होगा दोस्तों, फिर से टेंडर जो पास किया जाएगा। अगर बात करेंगे दोस्तों कमेटी की, तो जो कमेटी बनाई गई है उसमें कुछ सदस्य ऐसे हैं जिनकी इलेक्शन ड्यूटी लगी हुई है, जब तक वो वापस आते हैं और फिर से मीटिंग होगी दोस्तों और फिर से टेंडर पास किया जाएगा। कुछ शर्तों में डील दी जा सकती है ताकि समय रहते हुए दोस्तों टेंडर जो है वो दिया जाए और सही से पारदर्शिता वाली एजेंसी को लाया जा सके, ताकि समय रहते हुए पेपर जो है वो कंडक्ट करवा सके। लेकिन दोस्तों ये जो प्रोसेस है ये काफी लंबा होने वाला है, इसके लिए दोस्तों आप लोगों को इंतजार करना पड़ सकता है। और जब तक H P R C A को एजेंसी नहीं मिलेगी तब तक आपके पेपर जो कंडक्ट नहीं हो पाएंगे और ये काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्ट सिचुएशन होने वाली है। आप लोगों को अभी थोड़ा समय जो वो देना पड़ सकता है ताकि एक पारदर्शिता वाली ट्रांसपेरेंट दोस्तों एजेंसी मिले जिसमें पेपर लीक की संभावनाएं कम हो जाएं, जीरो हो जाएं, ताकि बच्चे इतनी मेहनत से पेपर देते हैं और उसके बाद जब ये खबर आती है कि उनके पेपर लीक हो चुके हैं तो काफ़ी ज़्यादा दोस्तों बच्चों को मानसिक तौर पर नुकसान होता है। तो यहाँ पे HPRCA काम तो कर रही है लेकिन काफ़ी डिले हो चुका है और बच्चों जो बच्चे काफ़ी लंबे समय से तैयारी कर रहे हैं दोस्तों उनके लिए ये स्थिति काफ़ी ज़्यादा नुकसानदायक है और कहीं ना कहीं दोस्तों मन में निराशा पैदा होती है। लेकिन एक तरफ इस तरह के अपडेट आते हैं कि डिप्टी सीएम कहते हैं कि वो रोजगार जो है वो उपलब्ध करवाएगी और एक तरफ से अगर आप लोग देखें ग्राउंड लेवल पे जो काम नहीं हुआ है, अगर आप लोग देखें दोस्तों जो क्लास थ्री की वैकेंसी अगर हिमाचल प्रदेश पब्लिक सर्विस कमीशन के माध्यम से भी कंडक्ट करवाई जा सकती है, लेकिन उन्होंने कहा है कि हमारे पास उस तरह का रिसोर्सेज नहीं है। आप लोगों को भी पता है कि हिमाचल प्रदेश में कंप्यूटर बेस्ड पेपर करवाने के लिए काफ़ी ज़्यादा दोस्तों रिसोर्सेज की जरूरत पड़ेगी, काफ़ी ज़्यादा नेटवर्क की जरूरत पड़ेगी ताकि समय रहते हुए चीज़ें हो सकें। लेकिन इस पर काम किया जा रहा है और हो सकता है कि आपको थोड़ा सा वेट करना पड़े और जब ये एजेंसी मिल जाएगी और उसके बाद आपके पास दोस्तों हिमाचल प्रदेश राज्य चयन आयोग वैकेंसी निकालेगा और उसके बाद आप लोगों को ऑफिशियल नोटिफिकेशन देखने को मिल सकते हैं। अगर आप लोग अभी देखें तो इस समय जो वो टेंडर पास ही नहीं हुआ है, फिर से टेंडरिंग होगी। तो ये सब अपडेट था जो मैंने आप लोगों को उपलब्ध करवाया है दोस्तों। इस तरह के अपडेट मैं आप लोगों को उपलब्ध करवाता रहूंगा ताकि समय रहते हुए आप लोगों को इंफॉर्मेशन मिल सके। तो दोस्तों ये आज का वीडियो था। फिर भी अगर आपके मन में कोई प्रश्न है तो कमेंट बॉक्स में जरूर टाइप करें। दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। आप लोगों ने मुझे इतना समय दिया, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much दिल से।